तो बच्चो ये कानी एक सराबी की, एक बार की बात एक सराबी था, और गाउं में नेर होती है ना, नेर के पास कच्चे रस्ते होते हैं, और कच्चे रस्ते जो होते हैं जानसे गाड़ियां वगेरा जाती है, उसके पास में सरकंडे होते हैं, जिनकी जाड़ू वगेरा बन खुशी को भी नहीं दिखरा और वहा क्या कि रात हो गई आठ नव बजगे अंदेरा हो गया अब उसने फुल सरापी रखी अब हुआ क्या उस नहर में कोई लास आ गई क्या गई लास और पूरा गाओं वहां पे इकठा हो गया किस में लास है लास है ठीक है पुलिस आ गई अब पुलिस वालों ने क्या काम किया गोता खोरों को जो पानी में तेरते हैं ना उनको बुलाया लास निकालने के लिए लास को निकाला कम से कम पांच्छा गंटा उनको लगई लास को निकालने में समझ में आ रही है पांच-छा गंटे लग गई लास को निकाल दिया उन लोगों निकाल करके क्या काम किया नहर के पास में ही उस लास को ऐसे सिधा लिटा दिया लिटा करके उसको कपड़ा उसके उपर चादर वगएरा डाल दी लास पर ठीक है अब गाओं वाले रात के 12.30 बारा बजगे वो दुखी हो करके अपने अपने घर चले गई कि लास्तों मिल गई पानी से निकाल दी अब पुलिस जाने इनका काम जाने पुलिस वालों ने क्या काम किया एंबुलेंस वाले को फोन कर दिया कि एंबुलेंस आ जाए जल्दी से अब पुलिस वालों को भी भूघ लगे हुई थी अब गाओं के squirrel जो लोग थे न उन्होंने क्या काम किया पुलिस वालों के लिए खाना बगएदा है वो क्या सर खाना बगएदा क्षार करके वो तो दूर जाके बैठ गए खाना खाने लगे पुलिस वाले ठेक है अब श उसको सर्दी लगी रात को सर्दी लगी उसको उपरा करके देख चादर ऐसे ही पड़ी है यह चादर उसने उतारी अलगी लास थी लास को वापस दक्का दे दिया उसने नेर में लास को क्या गाम किया उसने नेर में वापस दक्का दे दिया और उसके चादर ओड करके खुद खुद सो गया हूँ अब पुलिस वाले खाना वाना खाकर के बोले कि लास की थोड़ी निगरानी रखें लास के पास में आये वो आकर के लास के पास खड़े हो गई तो एक बोला एक पुलिस वाला सामने खड़ा हो गया एक इदर खड़ा हो गया एक इदर खड़ा हो गया त एक बोला कि एम्बूलेंस अत्ती होगी लास्कूस में रखना है ठीक है और इतने ये करो कि खाना खाया हुआ थोड़ा पच जाई शिगरेट चास लो अपने तो वो बोला कि तू पीएगा क्या शिगरेट तो वो बोला कि मैं भी प्यूंगा वो निचे से आत निकाल के बोला एक मैं भी प्यूंगा वो जो लास्तिना स्राभी सोया हुआ था उसने निचे से आत निकाल करके बोला एक मुझे भी दो अब पुलिस वालों के पसीने छुट गए थू थू था वहां से बागे हैं